नमस्कार दोस्तों, तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सिविल डिफेंस वॉलंटियर आप कैसे बन सकते हैं, सारी इन डेप्थ एनालिसिस बताऊंगा। सिर्फ 8th पास चाहिए दोस्तों, और आपकी क्वालिफिकेशंस वगैरह सबके बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा। अप्लाई कैसे करना है, कैसे आप एक सिविल डिफेंस वॉलंटियर बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो के साथ बने रहिए और वीडियो दोस्तों पूरी देखना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो सकती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं अब ये बात करूंगा आप इस बारे में, eligibility criteria, qualification, age, salary, nature of work और अप्लाई कैसे करना है। बेसिकली काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे, सर अप्लाई कैसे करना है, तो इस वीडियो में मैंने बता दिया है कि आप ऐसे ऐसे अप्लाई करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वालिफिकेशन मैंने आपको बताई 8th पास, इसमें 8th पास चाहिए, ज़्यादा जितनी मर्जी हो, क-, कम से कम प्राइमरी क्लास पास होना चाहिए। दूसरा एज, एज दोस्तों 18 ईयर या अबाव, अबाव आप कितने भी हों, 20, 30, 50 कितने भी हों, आप सिविल डिफेंस वॉलंटियर बनने के काबिल हैं अगर आप 18 साल के हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें सैलरी की बात कर लेते हैं तो सैलरी काफ़ी अच्छी दे रहे हैं आजकल, ये सेवन थर्टी टू, सात सौ बत्तीस रुपये पर डे के हिसाब से देते हैं। जैसे आपने महीने में अगर जो 30 के 30 दिन काम किया तो आपको तीस दे, 30 दिन के पैसे मिलेंगे। तो दोस्तों इससे आपको पता चल गया होगा सैलरी काफ़ी अच्छी है, लगभग लगभग बाईस तेईस हज़ार रुपये सैलरी बन जाती है आराम से। तो बहुत ही सुनहरा मौका है आप लोगों के लिए, वर्क करिए और देश की सेवा करिए। नेचर ऑफ वर्क दोस्तों मेन इंपॉर्टेंट थिंग, तो जो कि लोग समझना चाहते हैं कि इसका वर्क कैसा होता है, नेचर ऑफ वर्क क्या है, कहाँ पे डिप्लॉय करते हैं। तो आपको बता देता हूँ कि जितने भी रिवेन्यूज के ऑफिसेज हैं सब, सब में इनको डिप्लॉय किया जाता है। एसडीएम के साथ एसडीएम के पीएसओ, एडीएम के पीएसओ ये ही बनते हैं पर्सनल सिक्योरिटी ऑफिसर, इनके ड्राइवर्स गवर्नमेंट ऑफिसेज में डिप्लॉय करते हैं, आजकल डीटीसी में भी डिप्लॉय करते हैं। तो काफ़ी जगह इनकी तैनाती की जाती है, पुलिस स्टेशन में डिप्लॉय करते हैं, नाकाबंदी पे डिप्लॉय करते हैं। तो बहुत अच्छी जॉब है दोस्तों यंगस्टर्स के लिए, तो काफ़ी अच्छी जॉब है। इसको अप्लाई करने का प्रोसेस अभी मैं बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसमें डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए होंगे, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। देखो दोस्तों, इसमें मेल फीमेल सब अप्लाई कर सकते हैं, तो आपका ये सवाल तो होना ही नहीं चाहिए कि क्या इसमें मेल कर सकते हैं क्या फीमेल कर सकते हैं, तो इसको सभी अप्लाई कर सकते हैं। अब डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं। आधार कार्ड मैंडेटरी है दोस्तों, आधार कार्ड अगर आपका है तो ही आप इसको अप्लाई कर पाएंगे, अदरवाइज आप इसको अप्लाई ही नहीं कर सकते। पैन कार्ड चाहिए, बैंक अकाउंट चाहिए दोस्तों, दिल्ली का बैंक अकाउंट होना चाहिए आपका किसी भी बैंक में। और पुलिस वेरिफिकेशन मस्ट है दोस्तों, भरने से पहले पुलिस वेरिफिकेशन बनानी है, वो मैं आपको बताऊंगा प्रोसेस में, जब मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे प्रोसेस करना है स्टेप बाय स्टेप, तो आप वो समझना बड़े ध्यान से और फिर उसके बाद ही अप्लाई करना। फिर पुलिस वेरिफिकेशन के बाद आपके पास होना चाहिए एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स, जैसे कि आप अगर 10th पास हैं तो आपके पास 10th का सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट्स होने चाहिए।
उसके बाद रेसिडेंशियल प्रूफ दोस्तों, दिल्ली का आपके पास प्रेजेंट रेसिडेंशियल प्रूफ होना चाहिए कि आप यहाँ रहते हैं और यहाँ से ही आपके नियर बाय थाने में पुलिस वेरिफिकेशन होगी और आपको डिप्लॉय भी कहीं ना कहीं यहीं पे किया जा सकता है। अब आपके पास दूसरा होना चाहिए एज प्रूफ। आपको अपनी एज क्लैरिफाई करनी है तो आपके पास डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट हो या कोई ऐसा सर्टिफिकेट हो जिसमें आपकी डेट मेंशन हो और सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हो। अब कर लेते हैं दोस्तों बात की प्रोसेस कैसे करना है। फर्स्ट स्टेप क्या है दोस्तों फॉर्म भरने का, तो आपको दिखा दूं मैं। फर्स्ट स्टेप है, सबसे पहले आपको पुलिस वेरिफिकेशन करानी है। नियर बाई पुलिस स्टेशन में जाइए और अपनी पुलिस वेरिफिकेशन कराइए। पुलिस वेरिफिकेशन जब आप अपने डॉक्यूमेंट्स दे दोगे तो पुलिस वेरिफिकेशन हो जाएगी सात, दस या पंद्रह दिन में मैक्सिमम वो पुलिस वेरिफिकेशन दे देंगे आपको। ऑनलाइन आ जाती है आजकल, तो ऑनलाइन ही आप फिल कर सकते हो। सारी चीज़ें ऑनलाइन आप गूगल पे सर्च करना, आपको सारी डिटेल मिल जाएंगी। उसके बाद क्या करना है, आपको ई डिस्ट्रिक्ट की साइट पे जाना है। जैसे आप देख सकते हैं ई डिस्ट्रिक्ट की साइट पे जाने के बाद अगर आप न्यू यूजर है तो न्यू यूजर पे क्लिक करिए, अपने अपने आधार नंबर डालिए और आधार कार्ड डालिए। यहाँ पे आप ये सिक्योरिटी कोड डालिए। इसके बाद आप क्या करेंगे, इसको सबमिट कर देंगे कंफर्म करके। फिर आपसे ये काफ़ी डिटेल्स मांगेगा आपकी पर्सनल, तो आपको वो डिटेल्स फिल करनी है सारी। उसके बाद आप रजिस्टर्ड और यूज़र पे आ जाइए। इसके में आपको यूज़र आईडी पासवर्ड आपको मेल हो जाएगी और आपको पर्सनल मैसेज भी आ जाएगा जिसमें आप देखोगे आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड दोनों चीज़ें होंगी। इसके साथ ही आप क्या करना है, इसमें ये डाल के, जैसे मैं अभी डाल रहा हूँ आप देख रहे हैं, इसमें डालने के बाद आप अपनी सारी चीज़ें चेक करना, अपने नाम वगैरह सब कुछ आप चेक कर सकते हैं। वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कहाँ पे जाके आपको चेक करना है। अब ये सिक्योरिटी कोड डाल देते हैं, सिक्योरिटी कोड है ये, और इसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। आपको डायरेक्टली क्या करना है, प्रोफाइल अपडेट में जाना है। यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि आपने क्या क्या फिलअप किया था। यहाँ से आप डायरेक्टली एडिट भी कर सकते हैं दोस्तों। एडिट कर एडिट यहीं से हो जाएगा अगर आपको कुछ चीज़ें एडिट करनी है। परमानेंट एड्रेस अगर आपका बाहर का है तो आप उसमें आउटसाइड दिल्ली कर दीजिए, लेकिन प्रेजेंट एड्रेस आपका दिल्ली का होना जरूरी है। तभी आपको मैंने बोला था कि आपका प्रेजेंट एड्रेस दिल्ली में होना चाहिए। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, अप्लाई ऑनलाइन में जाना है, ऑनलाइन कर देना है। मैंने इसको अप्लाई कर दिया था। इसमें 20 नंबर सीरियल नंबर पे आपको दिखेगा enrolment of civil defence volunteer, यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। ये देखिए अप्लाई कर दो और उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। क्योंकि मैंने पहले से कर दिया था तो आपको अप्लाई पेंडिंग में जाना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको सारी चीज़ें दिखेंगी कि क्या-क्या चीज़ें मांगी है इसने। अब देखिए जैसे इसमें शो कर रहा है आधार नंबर वगैरह, ये सारी डिटेल देखो आपको ए वन बाय वन आपको सारी डिटेल डालनी है। इसमें कोई भी डिटेल ऐसी नहीं रहनी चाहिए जो कि आप मिसअप कर दो। और इसमें बेसिकली आपको सब चीज़ें पॉइंट वाइज पॉइंट आपको बताई गई हैं कि कैसे कैसे आप अप्लाई कर सकते हो, क्या क्या करना है। तो इसमें देखते रहिए।
सिटी बतानी है, कॉन्टैक्ट नंबर बताना है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी जितनी भी क्वालिफिकेशन है आपको वो देखनी है। उसके साथ साथ आप देख सकते हो इसमें जो जो क्वालिफिकेशन हुई है इसमें डिटेल बता दो, ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास है और आपको ड्राइविंग आती है, ये सारी डिटेल डाल दो ताकि आपको बाद में कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। इसके साथ साथ आप देख सकते हो पुलिस वेरिफिकेशन का पूछ रहा है कि पुलिस वेरिफिकेशन हुई या नहीं हुई, तो आप ये भी डाल दीजिए। अब इसमें बैंक की डिटेल्स डालनी है दोस्तों, बैंक की डिटेल आप डालोगे, ये सारी की सारी बैंक की डिटेल दिल्ली की होनी चाहिए। मैं आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ, नेक्स्ट किन की डिटेल डालनी है, जो नेक्स्ट किन होता है दोस्तों, जो नियरली ब्लड रिलेटिव आपका होगा उसकी डिटेल्स इसमें डालिए, इसमें रिलेशन दिखाना पड़ेगा आपको। दोस्तों इसमें आपको ये भी आपको चॉइस मिलती है कि आप ट्रेनिंग कितने टाइम की करना चाहोगे, जैसे कि आठ हफ्ते लगातार करना, आठ दिन लगातार करना चाहोगे हफ्ते के, या हर आठवां आठ हफ्ते में एक दिन संडे, यानी कि लगातार आठ संडे आप ट्रेनिंग करना चाहोगे। इसके बाद आप ये सारी चीज़ें टेक्निकल अगर आप हो तो टेक्निकल चीज़ें डाल दो, अदरवाइज आप इसको ना डाल के सब इसका प्रिंट लेने के बाद आप विद इन सेवन डेज आप nearly near by district office में जाना, उनसे बताना कि भाई मैंने फॉर्म भरा था, ऐसे ऐसे मेरा फॉर्म है, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाना, उसके साथ साथ एक फ़ोटोकॉपी का सेट लेके जाना, तो वो वहाँ पे जो भी आपको इंस्ट्रक्शन देंगे उसका पालन करना। उसी के साथ साथ बाद में वो आपको बोल सकते हैं कि भाई आपकी ट्रेनिंग होगी, ट्रेनिंग की इंटीमेशन आपको दे दी जाएगी, तो आपको ट्रेनिंग में आना है। और जब आप वो ट्रेनिंग कंप्लीट कर लोगे तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जो कि वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा और आपको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में या अपने यहाँ डिप्लॉय कर दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी है मुझे ज़रूर बताना और कमेंट सेक्शन में अपने नाम, एज, स्टेट और क्वालिफिकेशन ज़रूर लिखना ताकि मैं आपके स्टेट के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे सकूं। All the very best, thank you.